दोस्तों आज के वीडियो में हम अनानस के बारे में जानेंगे अनानस के अउस्दिक गुन भी बहुत होते हैं ये सरीर के विद्री विशों को बाहर निकालता है इसमें क्रोलिन की भरपूर मात्रा होती है साथ ही पित विकारों में विशेश रूप से और पिलिया काड़ी है ये गले एवं मुत्र के रोगों में लाब दायक है इसके अलावा ये हट्टियों को मजबूत बनाता है अनानस में परचुन मात्रा में मैदमिसियम पाया जाता है यह सरीर की खटियों को मदबूत बनाने और सरीर को उर्जा परदोन करने का काम करता है साथ ही यह कई रोगों में उप्योगी होता है इस फल में पाए जाने वाला ब्रोमीलियन, सर्दी और खासी, सूजन, गले में खरास और गठिया में लाबदायक होता है यह पाचन में भी उप्योगी होता है अनानस अपने गुल के कारण, नेत्र जोती के लिए भी उप्योगी होता है दीन में तीन बार इस फल को खाने से बढ़ती उम्र के साथ अंखों की डोसनी कम हो जाने का खत्रा कम हो, कम हो सकता है आस्ट्रेलिया के बैज्यानिक के सोधों के अनुसार यह कैंसर के खत्रा को भी कम कर सकता है यह उच एंटि अक्सिटेंट का स्रोध है इसमें बिटाइमिन सी परचूर मात्रा में पाया जाता है इससे शरीरे के परति रोधक शमता बढ़ती है और साधारन धंड से भी सुरक्षा मिलती है इससे सर्दी समेथ कई अन संक्रमन का खत्रा कम हो जाता है जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें चेनल को सस्क्राइब करें तथा सेर जरूर करें थैंक यू पर करें अन संनक्तर जरूर को सकते हैं चनल करें खत्राइब करें अ करें आप एक जाधा है झाल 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 झाल